Hello, good morning friends, Radhe Radhe. कैसे हमारे लवली फैमिली? आप आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, होली आ रहा है कलरफुल सीज़न, तो इसके लिए मैं एक स्वीट डिश रेसिपी बनाई जिसे आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए जी हाँ दोस्तों, ले ली हूँ सूजी, मिल्क पाउडर, चीनी, नारियल का बुरादा। बस इन्हीं दो चार आइटम से मस्त सी रेसिपी बन के तैयार की हूँ। उसके लिए और फुल क्रीम दूध ले ली हूँ एक गिलास। तो बने रहिए मेरी वीडियो में, मैं आगे क्या क्या करती हूँ। उसके बाद मैंने डाल दिया है गैस पे कढ़ाई। कढ़ाई में दो दो चम्मच मैंने घी डाला है और इसमें सूजी ऐड कर दूँगी। और हाँ, यहीं पर फ्रेंड्स याद दिला देती हूँ, जो भी चैनल जो भी मेरे चैनल पर नहीं है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। और ज़्यादा सूजी को भूनना नहीं है, ब्राउन नहीं करना है, बस ज़रा सा भूनना है और इसमें डाल देना है दूध, मलाई वाली दूध डालना है। और दूध की मात्रा भी कम ही रखनी है, ज़्यादा रखोगे फिर गीला हो जाएगा, फिर ये मत बताना कैसी रेसिपी बताई थी मुझे। तो इसे देखिए मैं बढ़िया से ड्राई कर ले रही हूँ, ज़्यादा ड्राई भी नहीं करना है, हल्का नमी रहना चाहिए फ्रेंड्स। मेरे सबसे करीबी दोस्त ने मुझे बोला था, बहुत दिनों से चैनल पे स्वीट की रेसिपी नहीं आई है। मैं बोली लो जी आज ही आपके लिए शेयर करती हूँ स्वीट की रेसिपी। तो मैंने सोचा चलो सब कुछ साइड किया जाए और स्वीट की रेसिपी ही परोसा जाए अपने करीबी दोस्त के लिए। और इसे मैं ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ दी हूँ। उसके बाद मैं नेक्स्ट प्रोसेस में बढ़ती हूँ। उसमें चीनी और नारियल का बुरादा डाल के इसको क्रश कर लूँगी। उसके बाद ये जो सूजी का मिक्सचर था ना, उसे मैं ठंडा होने के लिए प्लेट में रख दे रही हूँ। जो मेरे पुराने फ्रेंड्स हैं उनको तहे दिल से शुक्रिया, धन्यवाद। आप लोग अपना प्यार सपोर्ट बनाए रखिएगा। आप लोगों की सपोर्ट की वजह से मैं यहाँ तक पहुँची और आगे भी उम्मीद करती हूँ आप लोग अपना प्यार एवं दुलार देते रहेंगे। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है मिल्क पाउडर और दो चम्मच ऊपर से घी डाली हूँ। जी हाँ दोस्तों, घी और मिल्क पाउडर से ही तो ये बिल्कुल मस्त वाली स्वीट की रेसिपी का फ्लेवर बोले तो स्वाद आएगा। उसके बाद इसमें मैंने ज़रा सा और मिल्क पाउडर ऐड करा है। ना खोआ, ना मावा, ना ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स, बस इन्हीं चंद चीज़ों से बन के ये मेरी रेसिपी ज़बरदस्त बनी थी फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करना और इसे बढ़िया से मिला लेना है। वो जैसा वाइट वाला रसगुल्ला बनाते हैं ना, थोड़ी देर उसी तरह हाथों तलहत्थी की सहायता से उसे मिला लेना है। उसके बाद ये चीनी का जो पेस्ट वो दरदरा पीस के रखी थी उसको मैं ऐड कर दे रही हूँ। आपको तो पता है दोस्तों ना, होली मतलब रंगों का त्यौहार, कलरफुल फेस्टिवल। तो मैंने सोचा चलो आज कलरफुल स्वीट की रेसिपी आपके साथ शेयर किया जाए। और फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करना। और इन मिक्सचर को मैंने दो भागों में बांट दिया है, एक में मैंने ऑरेंज कलर मिला दिया है और दूसरे में ग्रीन कलर। हालांकि कलर तो फ्रेंड्स बहुत लोग लाइक नहीं करते हैं, लेकिन कभी-कभी बनता है ना। और जैसे कि पता है होली फेस्टिवल है तो इसमें कलर तो चाहिए फ्रेंड्स, इसलिए मैंने सोचा चलो ज़रा सा ऐड किया जाए, कौन सा बराबर डालती हूँ मैं, और इसे बढ़िया से मिला लूँगी। जी हाँ दोस्तों, दो कलर में ये मिठाई की रेसिपी शेयर की हूँ आपके साथ। उसके बाद लगा लीजिए हाथ में घी और इसे मन चाहा शेप दे दीजिए। मैं तो बोलूँगी सिलेंडर का शेप ही दो, ज़्यादा बेटर लगता है, देखने में भी अच्छा लगता है। और जो चीज़ आकर्षण आकर्षित करता है ना वो खाने में तो पता ही है कितना बढ़िया लगेगा। इसे नारियल की बुरादा में कोट कीजिए और सर्व करते जाइए। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और आप लोग होली के फेस्टिवल में क्या क्या चीज़ बनाते हैं अपने किचन में वो भी शेयर कर सकते हैं मेरे साथ। मुझे अच्छा लगेगा, मैं भी बना लूँगी। होता है ना, एक दूसरे को देख के कुछ सीखने को मिलता है दोस्तों। इसी तरह मैं सारे मिक्सचर है ना, उसका स्वीट बना लेती हूँ। क्या कलर है? ऑरेंज और ग्रीन। आप इसे बिना कलर का भी बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, लेकिन मैंने सोचा चलो होली का टाइम है तो थोड़ा सा कलर तो बनता है ना। तो लो जी, हमारे सबसे करीबी दोस्त के लिए ये स्वीट की रेसिपी हाजिर है। आपको कैसी लगी है मेरी रेसिपी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया था, आधे में मैंने ड्राई फ्रूट्स डाल दिया था, चूँकि मेरे एक बच्चे को ड्राई फ्रूट्स पसंद नहीं है, इसलिए मैंने आधे ऐसे ही बना दिए थे। और ज़रा सा इलायची का पाउडर क्रश करके रख दीजिए और मस्त शेप देते जाइए। तो ये देखिए मेरी कलरफुल मिठाई बन के तैयार हो गई है। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताना, ये वाव क्या कलर है। फिर मैं मिलूँगी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, Har Har Mahadev, thanks for watching.